Jeepers Creepers Reborn. Film समीक्षा। Jeepers Creepers Reborn 2022 की एक अलौकिक हॉरर फिल्म है, जो Timo Vuorensola द्वारा निर्देशित और Jake Seal और Sean-Michael Argo द्वारा लिखित है। यह फिल्म Victor Salva की Jeepers Creepers film श्रृंखला का reboot और इसकी चौथी किस्त है। SYDNEY Craven और IMRAN ADAMS अभिनीत Dee Wallace और Gary Graham की विशेष उपस्थिति के साथ यह एक युवा पुरुष और महिला का अनुसरण करता है, जो एक डरावने उत्सव की यात्रा करते हैं, जिसमें बाद में एक पुनर्जीवित प्राणी द्वारा एक अंधेरे उद्देश्य के लिए लक्ष्य बन जाता है। Jeepers Creepers Reborn को 19 सितंबर 2022 को स्क्रीन मीडिया फिल्म्स द्वारा दुनिया भर में रिलीज किया गया था और इसकी आलोचना की गई थी। इसके अतिरिक्त फिल्म मैरियड पिक्चर्स द्वारा मुकदमे का विषय बन गई, जो पिछली फिल्मों के निर्माण के बाद अधिकारों के स्वामित्व का दावा करते थे और उन्हें फिल्म के निर्माण के बारे में सूचित नहीं किया गया था। एक बुजुर्ग दंपत्ति फ्लोरिडा के ग्रामीण इलाकों से होकर गाड़ी चला रहे थे, तभी एक पुराना ट्रक उनके पीछे से गुजरता हुआ आगे निकल गया। वे देखते हैं कि ड्राइवर एक परित्यक्त चर्च के पास खून से सने चादर में लिपटा हुआ एक शव जमीन से बाहर निकले एक बड़े पाइप में रख रहा है। जब ट्रक उन्हें सड़क से नीचे गिरा देता है तो वे पाइप की जांच करने के लिए पीछे मुड़ते हैं और अंदर जो कुछ है उसे देखकर भयभीत हो जाते हैं। 2021 में सहस्राब्दी युगल चेज और लाइन ग्रामीण लुइसियाना में हॉरर हाउंड उत्सव की यात्रा करेंगे। चेज एक असाधारण कट्टरपंथी है जो क्रीपर की स्थानीय शहरी किंवदंती में विशेष रुचि रखता है, एक प्राणी जो हर 23 साल में 23 दिनों के लिए गायब होने से पहले सैकड़ों लोगों को मारता है और खाता है। चेज ने अपनी यात्रा के दौरान लाइन को शादी का प्रस्ताव देने की योजना बनाई और उसे पता नहीं चलने पर लाइन को विश्वास हो गया कि वह गर्भवती है। इस बीच लता जाग जाती है और अपनी ताकत बढ़ाने के लिए भोजन करना शुरू कर देती है। एक उपहार की दुकान पर रुकते हुए लेन को एक रहस्यमय कलाकृति को छूने का पूर्वाभास होता है। मालिक लेडी मनीला जोड़े को गुप्त संदेश देती है। होटल में लाइन गर्भावस्था परीक्षण करती है, लेकिन जब एक कौवा खिड़की से टकराता है तो परीक्षण बाधित हो जाता है। फिर जोड़ा उत्सव के लिए प्रस्थान करता है।
हॉरर हाउंड में लाइन एक रहस्यमय शूरिकेन को उठाती है और पाती है कि वह इसे फेंकने में असामान्य रूप से कुशल है। क्रीपर आता है और शिकार करना शुरू कर देता है। अपने ट्रक का उपयोग करते समय यह इंटरनेट कनेक्टिविटी को खत्म कर देता है। दंपति एक परित्यक्त बागान घर में एक रात जीतने का मौका पाने के लिए उत्सव के आयोजक मैडम कार्नेज द्वारा आयोजित एक रैफल में प्रवेश करते हैं, जिसे एक भागने के कमरे में बदल दिया गया है। लाइन को घर के भीतर एक अजीब अनुष्ठान में शामिल होने के सपने आने लगते हैं। एक स्थानीय टूर गाइड स्टू के साथ एक कैमरामैन और संबंधित दल घटना का दस्तावेजीकरण करने के लिए उनके साथ जाता है। जैसे ही समूह घर के पास पहुंचता है, वे 18वीं सदी के कब्रिस्तान से होकर गुजरते हैं, जहां क्रीपर कैमरामैन को मार देता है और लेन का अपहरण कर लेता है क्योंकि चेज उसे प्रपोज करता है। लाइन एक मेज से बंधी हुई जागती है, जहां क्रीपर चाकू से उसके पेट में छेद कर देता है। समूह घर में प्रवेश करता है और अपनी स्थिति पर झगड़ता है। स्टू ने क्रीपर का ध्यान आकर्षित करते हुए अपनी पिस्तौल से हवा में फायर किया। क्रीपर लाइन को छोड़ देता है और पूरे घर में समूह का शिकार करता है। अंततः स्टू और चेस को छोड़कर सभी को मार डालता है। लाइन खुद को मुक्त करती है और उनसे जुड़ जाती है। उसने चेस को बताया कि वह गर्भवती है और परिणामस्वरूप क्रीपर ने विशेष रूप से उसे निशाना बनाया है। उन्हें पता चला कि मैडम कार्नेज, लेडी मनीला और अन्य लोग क्रीपर की पूजा कर रहे हैं और इसके उपभोग के लिए पीड़ितों को घर में आकर्षित कर रहे हैं। वे क्रीपर को बाहर लुभाने के लिए लाइन के लिए एक योजना बनाते हैं ताकि चेज और स्टू वेदरवेन को उस पर धकेल सकें। लाइन अपने शूरिकेन से क्रीपर को अंधा कर देती है और गिरता हुआ वेदरवेन उसे सूली पर चढ़ा देता है। कौवों की हत्या से क्रीपर भस्म हो जाता है, साथ ही स्टू को छत से धक्का देकर उसकी हत्या कर दी जाती है और रात में उड़ जाते हैं। समूह चला जाता है, जबकि अन्यत्र क्रीपर पुनर्जीवित हो जाता है और शैतानी दहाड़ता है।